Hello एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AsthakindSyrup के बारे में, जो कि इस सिरप का इस्तेमाल खांसी से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसके अलावा भी इसे और भी बहुत से पर्पज़ों में यूज़ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं AsthakindSyrup में जो कॉम्बिनेशन है उनका क्या काम है, इसे कौन-कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं AsthakindSyrup, जो कि शुगर फ्री में आपको अवेलेबल हो जाता है, जो कि डायबिटीज़ के पेशेंट भी ले सकते हैं। लाइफ स्टार कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन 100 एम एल की पैकिंग होती है और 70 से 80 रुपए की प्राइस में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसमें आपको तीन तरह के कॉम्बिनेशन मिलते हैं, टर्ब्यूटालिन, गुआफेंसिन और ब्रोमहेक्सिन। अब इन तीनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो जैसे कि गुआफेंसिन, जो कि एक तरीके का एक्सपेक्टोरेंट क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा जो कंजेस्टेड चेस्ट होती है, छाती में जो जकड़न होता है या सांस नहीं ले पाती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा कॉमन कोल्ड, ब्रोंकाइटिस, सांस लेने में दिक्कत होना, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इसे किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है या एलर्जी होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ब्रोमहेक्सिन जो कि एक तरीके का म्यूकोलाइटिक एजेंट है, जो कि इसका इस्तेमाल विस्कोसिटी के गाढ़ापन को कम करके उसे निकालने में काफ़ी आसानी करता है। बलगम ज़्यादा होने के कारण एयरवेज पाइप नैरो हो जाती है या सूजन हो जाता है, जिसके कारण सांस नहीं ले पाते हैं, नाकों में कंजेशन हो जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो उन सभी को क्लियरेंस करने में काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके अलावा टर्ब्यूटालिन है, जो कि इसका इस्तेमाल ब्रोंकोडायलेटर, एंटी अस्थमेटिक और टोकोलाइटिक, इसके साथ ही साथ बीटा टू एड्रेनर्जिक एगोनिस्ट के रूप में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा जैसे कि क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज में इस्तेमाल किया जाता है, ब्रोंकोस्पाज्म में इस्तेमाल करते हैं, छाती में जकड़न जैसा, छाती में भारीपन, बलगम के कारण सांस लेने में दिक्कत होती है, अस्थमा की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फायदेमंद होता है। तो ओवरऑल इस सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी को दूर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा छींके आना, कॉमन कोल्ड की समस्या होना, इसके साथ ही साथ आँख से पानी आना, नाक से पानी आना, बहुत ज़्यादा छींके होना, जुकाम हो जाना, तो उन सभी कंडीशनों में यह क्योर करने में काफ़ी फायदेमंद होता है। इस दवा का डोज की बात करें तो 12 साल से ऊपर की एज में 5 एम एल दिन में दो बार इस्तेमाल किया जा सकता है। यह एक तरीके का शेड्यूल एच ड्रग्स है, जो कि डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर की सलाह के बाद इस्तेमाल करते हैं तो काफ़ी फायदेमंद होगा। नुकसान क्या है, सूट ना करने पर त्वचा में लालीपन, पेट में दर्द, सर में दर्द, भूख न लगना, मुंह का सूखना, इस तरह के नुकसान हो सकते हैं। किसे नहीं लेना है, pregnant lady, breast feeding mother, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई दवा का कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में डॉक्टर से सलाह के बाद ही आप इसे इस्तेमाल करें। तो यही था AsthakindSyrup के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.